Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Glaciers के बारे में। Glaciers क्यों पढ़ने वाले हैं देखिए, तो हमारा जो चैप्टर है Landforms And their Evolution, तो इस चैप्टर में अगर आप गौर करोगे थोड़ा सा तो हम क्या कर रहे हैं कि अलग-अलग एजेंट्स को पढ़ते आ रहे हैं। जैसे रनिंग वाटर की कहानी हमने समझी, हम देखा कि ग्राउंड वाटर कैसे काम करता है, और ये जो जियोमॉर्फिक एजेंट्स हैं ये क्या करते हैं, लैंडफॉर्म में चेंज लाते हैं, उनके इवोल्यूशन में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो हमारे दो जियोमॉर्फिक एजेंट्स हो गए हैं। अब जो हमारे पास जियोमॉर्फिक एजेंट है वो कौन है, ग्लेशियर। ठीक है, तो अब हम ग्लेशियर के पर्सपेक्टिव से चीजों को देखेंगे कि ग्लेशियर कैसे Landforms को शेप करते हैं, ग्लेशियर जो है कैसे किसी भी लैंडफॉर्म के इवोल्यूशन में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, वो सारी चीजें हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, समझाने वाले हैं। ठीक है, तो अब जो पहला सवाल आपके मन में आएगा, और एज ए टीचर जो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि पहला सवाल मैं आपसे पूछूं, क्या आप Glaciers को जानते हैं? तो what are glaciers? ठीक है, Glaciers की अगर बात की जाए, what are glaciers, तो Glaciers एक तरह से जैसे आप अगर लेमैन डेफिनेशन में हम समझे, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, तो रिवर ऑफ आइस, पूरा बर्फ ही बर्फ है, बर्फ जब बहता हुआ खिसकता हुआ आ रहा है या फिर बर्फ जहां पे आपको देखने को मिल रहा है वो क्या है, Glaciers होते हैं। अब Glaciers कहां देखने को मिलेंगे, तो सर पोल्स पे देखने को मिल जाएंगे, अंटार्कटिका में है, ठीक है, नॉर्थ पोल पे है, और कहां माउंटेन्स के ऊपर भी तो ग्लेशियर बनते हैं। हिमालयाज क्या है, हिमालयाज जो आपको पूरा सफेद चादर से ढका हुआ एक सीन दिखता है माउंटेन्स की, जब हम फोटोज देखते हैं तो वो क्या है, वो भी एक तरह से Glaciers हैं वहां पे पूरे, तो ये Glaciers होते हैं। फाइन, तो masses of ice moving as a sheets, moving as a sheets over the land. ठीक है, अब ये कॉन्टिनेंटल ग्लेशियर और pedimont glaciers in vast sheet of ice is spread over the plains at the foot of mountains. कहानी समझो, बहुत अच्छे से बता रहा हूं कि जैसे ये माउंटेन्स हैं, ये माउंटेन्स के यहाँ पे ये प्लेन एरिया है, अब लेकिन एल्टीट्यूड ज्यादा है, मतलब जमीन से काफी ऊपर है, या फिर लैटिट्यूड भी ज्यादा है, एल्टीट्यूड लैटिट्यूड दोनों ही बढ़ेंगे तो क्या होगा, तो टेम्परेचर घटेगा, और टेम्परेचर घटेगा वहां पे Glaciers बनेंगे। स्नोफॉल के कारण, टेम्परेचर कम होने के कारण, जो बारिश होती है उस कारण से वो क्या बन जाते हैं, एक तरह से देखोगे तो आइस स्लैब्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। अब ये लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड कहां से घुमा दिया सर आपने, समझ नहीं आया। तो देखो बाबू क्या होता है, आप देखते हो हमारा अर्थ है प्यारा, यहां पे जैसे जैसे आप देखोगे लैटिट्यूड्स, अ, बढ़ गए, मतलब 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री, तो हायर लैटिट्यूड्स इन्हें कहा जाएगा 90 डिग्री। तो यहां क्या होता है, अंटार्कटिका पूरा बर्फ से ढका हुआ है, नॉर्थ पोल देखोगे बर्फ से ढका हुआ है, ठीक है, तो हायर लैटिट्यूड्स पे भी Glaciers. और, अ, एल्टीट्यूड की अगर बात करें, एल्टीट्यूड मतलब ऐसे हाइट, जमीन से ऊपर जाते जाओगे तो हिमालयाज हो गए, दूसरे माउंटेन जो हो गए, यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा आपको, Glaciers हैं। क्यों? क्योंकि उनका एल्टीट्यूड भी ज्यादा है। तो अब ये माउंटेन्स की पीक पे ग्लेशियर होगा, साथ ही साथ जो प्लेन एरिया होगा तो वो प्लेन एरिया भी किसके अंडर में एकदम दबा हुआ रहेगा, आइस शीट्स के अंडर में। ठीक है, तो masses of ice moving a sheets, तो Glaciers आपको शीट के फॉर्मेट में देखने को मिल सकते हैं। जो फुटहिल्स होगी माउंटेन्स की, जो, जो पेडिमोंट प्लेन होगा, जो पहाड़ों के पैरों पे रहेगी ना चीजें, वो जो पूरा एरिया रहेगा वो पूरा क्या रहेगा, आइस शीट के नीचे दबा हुआ रहेगा, तो Glaciers उस फॉर्म में देखने को मिल सकते हैं।
और as linear flows down the slope of mountains in broad trough like valleys, mountains and valley glaciers are called glaciers. तो एक तो आपको ऐसे प्लेन एरिया में शीट्स के फॉर्मेट में मिल सकते हैं Glaciers, और दूसरा क्या है कि लीनियर फ्लो होते हुए दिखेगा कि हाँ ये माउंटेन है, तो इस माउंटेन के ऊपर से ऐसे स्लोप के कारण क्या है Glaciers उतरते हुए आ रहे हैं नीचे आपको देखने को मिलेंगे। आए ना समझ में? तो माउंटेन्स पे जो ग्लेशियर रहेंगे, एक तो वो माउंटेन Glaciers हो जाएंगे, माउंटेन एंड वैली Glaciers, और दूसरे शीट ग्लेशियर रहेंगे, तो दूसरे शीट ग्लेशियर भी आपने, आपको देखने को मिल सकते हैं। So these are some of the examples of glaciers. I hope you are getting the concept कि Glaciers क्या होते हैं। आगे समझ में, ये Glaciers हो गए। अब Glaciers एंड वाटर फ्लो, अब जैसे अगर आप देखोगे ना तो Glaciers जो है वो क्या होता है, वहां पे ग्लेशियर जैसे, जैसे पानी बहते हुए निकल जाता है, हमें पता है। तो ग्लेशियर तो सर वहां पे बर्फ की चट्टानें दबी हुई है, वहां पे क्या दिक्कत है, लेकिन वो Glaciers भी over the period of time क्या होता है, मेल्ट होते हैं। जैसे आप देखेंगे विंटर्स में तो क्या होता है, पूरे Glaciers जम जाते हैं, लेकिन जब टेम्परेचर क्या होता है, धीरे धीरे टेम्परेचर बढ़ता है, समर्स आते हैं, तो ये Glaciers मेल्ट होते हैं। और हमारी नदियों में पानी कहां से आता है, गंगा में पानी कहां से आएगा बताओ, ग्लेशियर से ही आता है ना। तो उस तरह से Glaciers जो होते हैं तो वो मेल्ट होते हैं, उस कारण वाटर फ्लो होता है। अब जब पानी, अ, मतलब Glaciers मेल्ट हो रहे हैं, पानी बहता हुआ निकल जा रहा है, तो धीरे-धीरे क्या होता है, Glaciers भी आगे की तरफ मूव करते हैं। यहां पे मूवमेंट होता है ग्लेशियर का, ये चीज ध्यान रखना है, ठीक है। लेकिन एक इंटरेस्टिंग फैक्ट क्या है कि Glaciers का जो मूवमेंट होता है वो पानी की तरफ फास्ट नहीं होता है। मेल्ट होकर पानी बन गया तो पानी सरसर सरसर निकल जाएगा, लेकिन वो ग्लेशियर जब आइस स्लैब के फॉर्मेट में होता है ना तो धीरे-धीरे खिसकता है आगे, धीरे-धीरे मूव करता है। The movement could be a few centimetres to few metres a day और इवन लेस और मोर, ठीक है। तो फ्यू सेंटीमीटर से कुछ मीटर इतना डिपेंडिंग ऑन दी, uh, कह सकते हैं मेल्टिंग ऑफ स्नो, इन सारी चीजों पर डिपेंड करता है Glaciers कितना मूव कर रहा है। लेकिन ऐसा नहीं कि दौड़ लगा के एक दिन में 8 10 20 किलोमीटर आगे खिसक गया, कुछ सेंटीमीटर्स कुछ मीटर्स ही आगे बढ़ता है। अब देखो, आप बोले हाँ सर यहां तक सारी चीजें समझ में आ गई, Glaciers क्या है, कैसे मूव करते हैं। अब ये बताओ लैंडफॉर्म पे कैसे इंपैक्ट क्रिएट करते हैं ये। आप कह रहे हैं कि Glaciers जो है लैंडफॉर्म के इवोल्यूशन में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो ये Glaciers जो है, देखो ये कितनी बड़ी बड़ी आइस स्लैब्स होती है, ऐसी, अ, मीटरों में होती है क्या, इतनी मीटरों में थिक स्लैब्स होती है ऐसी। और अब जब ये मूव करती है, माना कि मूवमेंट स्लो है, लेकिन जब ये मूवमेंट होगी ना तो ये मूवमेंट करवाएगा कौन, और कोई धक्का नहीं रहा है ऊपर से। मूवमेंट जो हो रही है ग्रेविटी के कारण हो रही है। सिंपल से कंसेप्ट से आपने पहले पढ़ चुके हो, जब हमने जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस पढ़ी थी, चलो थोड़ा सा रिवीजन करवाते हैं। जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस वाला चैप्टर जब पढ़ा था तब मास मूवमेंट के बारे में मैंने आपको समझाया था। मास मूवमेंट में क्या हो रहा है, एक तरह से पूरी पूरी लैंडस्लाइड आ जा रही है, जमीन खिसक जा रही है। कौन खिसका रहा था जमीन को? ग्रेविटी, ठीक है, जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा था। वही चीज अब यहां पे देख लो कि जमीन नहीं खिसक रही है, लेकिन इस जमीन के ऊपर जो ग्लेशियर है वो ग्लेशियर अगर खिसक रहा है, मूव कर रहा है, कौन मूव करवा रहा है उसे? तो ग्रेविटेशनल पुल। तो यहां पे ध्यान रखना है कि movement of glacier is due to the force of gravity. Is that clear? Gravity क्या करती है? ग्रेविटी किसी की सगी नहीं होती, ग्रेविटी सब पे काम करती है, ये चीज ध्यान रखना है। ग्रेविटी हर एक, अ, मतलब जितने भी फिनोमिना हो रहे हैं, जितने भी मूवमेंट्स हो रहे हैं, अगर ग्रेविटी की चपेट में आ रहे हैं तो ग्रेविटी हर चीज पे काम करती है। तो वैसे ही Glaciers भी ग्रेविटी के कारण मूव करते हैं।
बैक टू द टॉपिक कि लैंडफॉर्म कैसे इन्फ्लुएंस करते हैं। अब मैंने बताया इतनी थिक शीट्स होती है, जब वो मूव करती है ग्रेविटी के कारण, तो erosion by glacier is tremendous because of friction caused by sheer weight of the ice. अब इतनी बड़ी शीट है, वो हल्की नहीं है, ऐसा कि थर्माकोल की शीट हो, व्हाइट कलर की दिख रही है, तो don't mistake that sheet as the sheet of thermocol, ठीक है, वो बहुत हैवी होती है, पूरा इतना पानी स्टोर करके रखा उसने, तो जब वो मूव करेगी ना तो एक जो वेट है आइस का वो फ्रिक्शन क्रिएट करेगा, और जो नीचे मतलब हायर दी मास, ठीक है, हायर दी इरोजन, उस तरह से होगा, वेट बहुत ज्यादा है तो वो जब फ्रिक्शन क्रिएट करेगी तो इरोजन होगा, जिस सरफेस पे से बहता हुआ जाएगा या फिर, अ, ड्रिफ्ट करता हुआ जाएगा ग्लेशियर, वहां पे इरोजन होगा, फ्रिक्शन होगा, ठीक है। The material plucked from the land by glaciers, usually large size, uh, large sized angular blocks and fragments, get dragged along the floor or side of the valley and cause great damage through abrasion and plucking. ये पॉइंट समझ लो। देखो यहाँ पे थोड़ा सा एक जीआईएफ मिल गया था तो उसको रिलेट करो, क्या लिखा है क्या नहीं, उस पर ध्यान मत दो, जो मैं बता रहा हूं उस पर ध्यान दो। ये नॉर्मल क्या है, समर्स में पानी बहता रहता है, विंटर्स में ग्लेशियर बन जाते हैं। अब ये ग्लेशियर जब बन गए ना, तो ये ग्लेशियर क्या है कि पूरा का पूरा ग्लेशियर एक साथ मूव करेगा। पानी क्या है, लिक्विड को आप जैसे देखोगे सॉलिड और लिक्विड में डिफरेंस समझ में आता है कि अगर लिक्विड है तो लिक्विड को अगर ऐसा बेंड होगा तो ऐसा बेंड होके निकल जाएगा, लेकिन सॉलिड ऐसा बेंड होके नहीं निकलेगा, या तो सॉलिड खुद टूट जाएगा या फिर उस बेंड को तोड़ देगा। तो वहीं पे जब Glaciers मूव करेंगे ना, तो Glaciers वो जो वी शेप्ड की वैली थी उसको जब पूरा ग्लेशियर पानी जम जाएगा, बर्फ बन जाएगा ना, तो जब ग्लेशियर मूव करेंगे तो वी शेप को यू शेप में बदल देंगे वो। क्यों? क्योंकि जो उसका बेड है वहां से पूरा सब, अ, जो मासेस है, लैंड मासेस, उनको प्लक करते हुए लाएंगे। वैली साइड जो रहेगा ये इधर एब्रेशन होगा, बहुत ज्यादा प्लकिंग होगी, तो खिसकते खिसकते क्या है वो वैली को भी क्या कर देंगे, ब्रॉड कर देंगे और इरोजन परफॉर्म करेंगे। अब देखो क्या है, ये लैंडफॉर्म जो पहले वी शेप्ड वैली थे वो यू शेप्ड वैली में कन्वर्ट हो गई। रनिंग वाटर से आपको पता है वी शेप्ड वैली बनती है, वो V shaped valley U shaped valley में कन्वर्ट हो गई है। क्यों हुई है? लैंडफॉर्म जो था वो चेंज क्यों हुआ, उसमें इवोल्यूशन क्यों हुआ? Due to glacier. तो इस तरह, इस तरह से समझ में आया कि ग्लेशियर कैसे लैंडफॉर्म को इन्फ्लुएंस करते हैं। ठीक, glaciers can cause significant damage to even unweathered rock and can reduce high mountains into low hills and plains. जो अनवेदर्ड, चलो आप बोलते हैं कि हाँ सर ये वैली जो थी इसमें तो क्या है कि सारे सेडिमेंट्स डिपॉजिटेड थे, तो, अ, वेदर्ड मटेरियल था पूरा, तो वो ग्लेशियर खिसका के ले आया अपने साथ। लेकिन ऐसा नहीं है बाबू, ठीक है। अनवेदर्ड मटेरियल जो रहता है ना, जो एकदम हार्ड रॉक्स रहती है, उन्हें भी Glaciers इरोड करते हैं और इस हद तक करते हैं कि जो माउंटेन्स दिख रहे हैं ये माउंटेन्स प्लेन एरिया में कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है। नो जोकिंग, अब सही बता रहा हूं मैं आपको कि जैसे आप देखोगे एक समय पे, अब ऐसा नहीं कि 10 दिन में हो जाएगा, 20 दिन में हो जाएगा, 10 साल में हो जाएगा, सदियां बीत जाती है उसमें, लेकिन बड़े-बड़े माउंटेन्स जो है तो Glaciers कंटिन्यूस इरोजन के कारण, ग्लेशियर के कंटिन्यूस इरोजन के कारण वो बड़े-बड़े माउंटेन्स प्लेन्स में कन्वर्ट हो जाते हैं इस तरह से, ठीक है। तो बड़े-बड़े माउंटेन्स प्लेन्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, क्यों? क्योंकि आप देखोगे Glaciers इरोजन परफॉर्म कर रहे होते हैं, Glaciers जो है वहां के लैंडफॉर्म को शेप दे रहे होते हैं। समझ में आई कहानी? तो Glaciers मूवमेंट और इस मूवमेंट के चलते जो डेब्रीज रहती है, दोज डेब्रीज गेट रिमूव्ड, तो छोटे-छोटे पार्टिकल्स को तोड़ते हुए ला रहा है, जो कहीं टूटे पड़े थे उनको अपने साथ बहाते ले आ रहा है ग्लेशियर। ये भी चीज ध्यान रखना कि अब माउंटेन्स का इरोजन हुआ और उतने में क्या हो गया, समर आ गया, वो Glaciers मेल्ट होकर पानी बन के बह के निकल गए।
लेकिन वो जो पार्टिकल्स वहां रह गए थे तो वो पार्टिकल्स वहां से आगे कैसे खिसकेंगे पता है? अगली बार जब ग्लेशियर बनेगा, ग्लेशियर मूव करेगा तो उन पार्टिकल्स को अपने साथ ले आएगा। तो ये डेब्रीज जो होती है ना, डेब्रीज जो होती है एक जगह से दूसरी जगह रिमूव होती रहती है with the movement of glacier. Fine, divides get lowered and eventually the slope is reduced to such an extent that glacier will stop moving, leaving only a mass of low hills and vast outwash plain along with other depositional features. ये पॉइंट को अगर समझना है तो इस चीज को समझो कि ये मैंने आपको बताया, जैसे अब यहां पे मान लो क्या एक ग्लेशियर है, ये डायग्राम जो है ना सेवन पॉइंट थर्टीन और फोर्टीन जो आपकी बुक में है, नई बुक के हिसाब से बता रहा हूं मैं, तो उसमें आप जैसे देखेंगे तो उसमें आपको ये जो डायग्राम बनाया गया है इसको अच्छे से समझना। अब आप जैसे देखोगे तो सर्क्स वगैरह है, ठीक है, ये सर्क्स वगैरह जो रहेंगे यहाँ पे, जैसे आप ये देख रहे हो सर्क्स वगैरह, तो इनमें से Glaciers खिसकेंगे, आगे मूव करते हुए आएंगे, Glaciers मूव करते आएंगे, मेन बेसिन जो है उसमें आ जाएगा ग्लेशियर, ठीक। मेन बेसिन में आने के बाद में आप जैसे आगे देखोगे तो और आगे मूव करेगा। अब ग्लेशियर मूव कर रहा है तो जो डेब्रीज रिमूव करी थी उन डेब्रीज को अपने साथ बहाते हुए ले जाएगा। अब जब अलग-अलग तरह की डेब्रीज को अपने साथ बहाते ले जाएगा तो आगे क्या होगा पता है, वो डेब्रीज खिसकते खिसकते आएगी और यहाँ पे आप जैसे देखोगे, मैंने बताया ना कि माउंटेन्स भी बड़े बड़े माउंटेन्स किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं, प्लेन एरिया में, तो वो डेब्रीज और जो दूसरा मटेरियल जो ग्लेशियर अपने साथ बहा के ला रहे थे उन सभी मटेरियल को वो प्लेन एरिया में डिपॉजिट कर देगा, तो आउटवॉश प्लेन और ये सारी चीजें बन जाएगी, ठीक। तो इस तरह से आप देखोगे कि माउंटेन, माउंटेनियस एरियाज जो रहते हैं वहां पे जो लैंडफॉर्म है उन लैंडफॉर्म में बदलाव लाने का काम, उन लैंडफॉर्म में इवोल्यूशन लाने का काम भली भांति रूप से Glaciers करते हैं। Glaciers बहुत अच्छी तरह से क्या करते हैं, वहां पे इरोजन, डिपोजिशन और ट्रांसफॉर्मेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल रहते हैं। फाइन, ये चीज ध्यान रहेगी, इतनी मैंने आपको बताई। अब जैसे सिग्निफिकेंस ऑफ Glaciers, बॉक्स में दिए डिटेल्स हैं कुछ, लेकिन जो कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं मुस्कुराओ, तो आप लोगों के लिए कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बताता हूं। देखो मैं क्या कि we have many glaciers in our country moving down the slope and valleys in Himalayas. अब हमारी कंट्री में ग्लेशियर कहां है बोलोगे साउथ इंडिया में Glaciers, वहां नहीं मिलेंगे, लैटिट्यूड एल्टीट्यूड उतना नहीं है। हाँ, लेकिन अगर आप ऊपर जाओगे नॉर्थ इंडिया में तो वहां पे एल्टीट्यूड भी बढ़ गया, लैटिट्यूड भी बढ़ गया, और Himalayas which are one of the loftiest peak in the world, in fact they are the loftiest, ठीक है, वन ऑफ द नहीं, सबसे ऊंचे हिमालयन माउंटेन रेंज है वर्ल्ड में। तो हिमालयन माउंटेन रेंज को अगर आप कंपेयर करोगे, कंट्रास्ट करोगे चीजों से, तो वहां पे आपको पता लगेगा कि बहुत सारे Glaciers हैं and those glaciers are moving along the slope. अब जब ये Glaciers मूव करते हैं ना, तो higher reaches of Uttaranchal, Himachal Pradesh, Jammu Kashmir, Arunachal Pradesh, Sikkim, इन सारी जगह पे आपको बहुत सारे Glaciers देखने को मिल जाएंगे। और इन Glaciers का सिग्निफिकेंस क्या है पता है? माउंटेन्स हैं, मिनरल्स हैं, फॉरेस्ट है, फ्लोरा है, फौना है, वो तो सब है ही, लेकिन Glaciers की सबसे बड़ी सिग्निफिकेंस ये है कि वो हमारी कंट्री की लाइफलाइन बनते हैं। किस सेंस में कि वो बहुत सारी रिवर्स को पेरिनियली फेड करते रहते हैं। मतलब Glaciers हैं वो मेल्ट होते रहते हैं और अपना पानी किसको देते जाते हैं, नदियों को। तो जैसे आप बहुत सारी नदियां, भागीरथी उठा लो, गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्रा, ठीक है, जितने, अ, अ, इंडस, ये सारी रिवर्स जो इन सारी रिवर्स, ये सारी रिवर्स क्या है, स्नोफेड रिवर्स है, Glaciers मेल्ट होते हैं और उन्हें पानी मिलता है, ठीक है। तो ध्यान रखना, जैसे रिवर भा-, भागीरथी जो हेडवाटर है किसकी, गंगा की, ध्यान रखना ये आपने ड्रेनेज चैप्टर में सारा सब कुछ पढ़ा है वाली बुक में। और इंपॉर्टेंट चीज ये है कि कॉम्पिटिटिव्स में इस तरह से आ जाते हैं सवाल। तो भागीरथी इज बेसिकली, अ, Fed by melt waters under the snout Gomukh of Gangotri glacier. तो गंगोत्री ग्लेशियर से भागीरथी रिवर को अपना पानी मिलता है, ठीक है। और जैसे यहाँ पे बताया गया गोमुख जो है, गोमुख पॉइंट आपने देखा होगा, लोग तीर्थ एक मतलब कह सकते हैं, यहाँ पे पिलग्रिमेज सेंटर भी हो गया गोमुख। और स्नाउट क्या होता है पता है? स्नाउट एक तरह से इस रीजन को स्नाउट कहा जाता है। तो आप देखोगे गंगोत्री ग्लेशियर जो, तो गंगोत्री ग्लेशियर जहां से मेल्ट होता है उसे गौमुख कहा जाता है। तो स्नाउट ये, ये वाले रीजन को कहते हैं, ठीक है। Usually it is used for animals. तो वहां से भागीरथी निकलती है। फिर वैसे आप जैसे देखोगे तो अलकापुरी ग्लेशियर जो है, ठीक है, सोन सोनतप जो है, तो वो ग्लेशियर जो है feeds water to Alaknanda river. और भागीरथी और अलकनंदा मिलती है कहां पे? देवप्रयाग में। और देवप्रयाग से आगे जो रिवर बढ़ के निकलती है वो कौन सी होती है? गंगा रिवर, ठीक है। तो ये गंगा रिवर इस तरह से भागीरथी, अलकनंदा और ये मिलने के बाद में यहां से आगे गंगा रिवर बहते हुए जाती है। अब मुझे एक होमवर्क क्वेश्चन, मैं आपको एक होमवर्क क्वेश्चन देता हूं, मुझे आंसर देना आप कि देवप्रयाग किस स्टेट में है, कहां पे है, कौन सी सिटी में, ठीक है। चलो, so this was all about river Alaknanda and Bhagirathi joins to make Ganga river near Devprayag. This was all about glaciers. अब नेक्स्ट वीडियो से हम क्या करेंगे कि इससे जो ये देखो ये गोमुख है, ठीक है, यहाँ पे आप जैसे देखोगे तो सोन सोनतप Glaciers जो है, ठीक है, फिर ये देवप्रयाग वाला रीजन है, यहाँ पे दो रिवर मिल रही है, अलकनंदा भागीरथी, क्लियर। हाँ, तो अब नेक्स्ट वीडियो से हम क्या करने वाले हैं, नेक्स्ट वीडियो से हम एक एक करके आ, सारे जो Landforms बनते हैं, ये तो मैंने आपको एजेंट बता दिया कि हाँ ग्लेशियर एक जियोमॉर्फिक एजेंट है जो लैंडफॉर्म को इन्फ्लुएंस करता है। अब जो जो लैंडफॉर्म बनते हैं इरोजनल, डिपोजिशनल दोनों, तो पहले हम इरोजनल पढ़ेंगे कि कौन कौन से इरोजनल Landforms Glaciers के कारण बनते हैं, वो सारा सब कुछ हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। आशा करते हैं चीजें यहां तक समझ में आई है। Magnet Brains पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक सब कुछ पढ़ाया जाता है। I hope you are enjoying it. अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.